जय हिंद साथियों, CISF HCM ASI recruitment 2022 के फिजिकल 30 जनवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर फिजिकल में जाने से पहले आप लोगों के लिए क्या कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, क्या इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने हैं, एग्जाम सेंटर में क्या कुछ इंस्ट्रक्शन होने वाला है, एंड यहाँ पर आप लोगों को सेल्फ अटैच फ़ोटो किस तरीके से करना है। और यहाँ पर बहुत सारे लोगों का डाउट आ रहा है ड्रेस कोड को लेकर कि ड्रेस क्या पहन के जाना है, फिजिकल सेंटर में क्या ड्रेस निकालना पड़ेगा। जैसे कि ठंड का मौसम है तो बहुत सारे लोगों का कमेंट्स आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में आपका सारा डाउट क्लियर करने वाले हैं कि क्या आप वहां पर पहन के जाएं एंड जब आपका फिजिकल होगा तो कौन सा ड्रेस कोड आपका होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा, सभी इंपॉर्टेंट अपडेट मिल जाएंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं फ़ोटो अटैच का कि फ़ोटो आपको कहाँ पर लगाना है। तो देखिए यहाँ पर जब आप अपने कॉल लेटर डाउनलोड करते होंगे, अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करते होंगे, तो यहाँ पर आपका फ़ोटो होगा जो आपने फॉर्म फिलिंग के टाइम लगाया होगा एंड यहाँ पर आपको एक फ़ोटो लगाना होगा। अब यहाँ पर फ़ोटो कौन सा होना चाहिए, बहुत सारे लोगों का डाउट आता है कि कौन सा फ़ोटो लगाए, न्यू लगाए या फिर जो फॉर्म फिलिंग के टाइम लगाया था वो लगाए। तो यहाँ पर आप कोई भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने न्यू निकलवाया है फ़ोटो तो वो लगाए, अगर आपके पास यही फ़ोटो अवेलेबल है जो आपने फॉर्म फिलिंग के टाइम लगाया था तो यही लगा दे, कोई दिक्कत नहीं है। कि तो यहाँ पर आपको वही फ़ोटो जो आप फ़ोटो लगाएंगे वही चार फ़ोटो आपको लेके जाना होगा। तो इसलिए बेहतर रहेगा कि आप न्यू फ़ोटो निकलवा लीजिए। अगर आपके पास वो फ़ोटो अवेलेबल है, चार फ़ोटो अवेलेबल है, तो आप वही लगा के जाइएगा एंड चार फ़ोटो वहाँ पर लेके जाइएगा। तो ये इसका रहा फ़ोटो का क्राइटेरिया। यहाँ पर आपको सिंपल सा फ़ोटो लगा देना होगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए सेकंड इंस्ट्रक्शन के बारे में बात करें तो वो है रिपोर्टिंग टाइम को लेकर। आपकी रिपोर्टिंग टाइम जो है वो साढ़े छः बजे है। सुबह में साढ़े छः बजे, मॉर्निंग में ही साढ़े छः बजे आपकी रिपोर्टिंग स्टार्ट हो जाएगी और कोशिश करके आप छः बजे वहाँ पर पहुँच जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर पंद्रह मिनट पहले ही रिपोर्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसमें भले ही साढ़े छः बजे दिया गया है किंतु छः पंद्रह से ही रिपोर्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप आधे घंटे पहले पहुँचे एंड यहाँ पर आपके सात बजे रिपोर्टिंग बंद हो जाएगी। तो यहाँ पर साढ़े छः से सात तक यहाँ पर रिपोर्टिंग होगी और सात बजे से आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। जो भी वहाँ पर आपके फॉर्म फिलिंग कराए जाएंगे, आपका पीएचडी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो वो प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये इसका रिपोर्टिंग टाइम रहा। बाकी डॉक्यूमेंट कौन से ले जाने हैं वो वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसे आप देख लीजिएगा। उसमें हमने आपका सारा डाउट क्लियर किया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, कौन सा फॉर्मेट होना चाहिए। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे आप देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स हम बात करते हैं ड्रेस कोड को लेकर कि क्या पहनकर आपको जाना है। तो देखिए कुछ भी आप पहन के जा सकते हैं, कोई यहाँ पर बाउंडेशन नहीं है। इसके इंस्ट्रक्शन में कुछ भी ऐसा बैन नहीं किया गया है, आप कुछ भी पहन के जा सकते हैं। किंतु यहाँ पर अगर आप मोबाइल फ़ोन लेकर जाते हैं तो वहाँ पर ये आपकी जिम्मेदारी होगी, वहाँ पर रोकेंगे नहीं, आप लेकर जा सकते हैं, किंतु आपकी खुद की जिम्मेदारी होगी। अगर गुम होता है तो उसमें CISF का कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगा।
बाकी फ्रेंड्स आप जितना भी डॉक्यूमेंट लेके जाएं उसका एक फ़ोटो कॉपी ज़रूर करा के ले जाएं, अर्थात ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाएं एंड उसका एक सेट फ़ोटो कॉपी ज़रूर लेके जाएं। और फ्रेंड्स यहाँ पर जब आपका पीएसटी समाप्त हो जाएगा तो ये आपका जो कॉल लेटर होगा इसे आप सुरक्षित रख दीजिएगा। आपका पीएसटी समाप्त हो जाएगा तो इसे आपको सुरक्षित रखना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि मेडिकल के टाइम या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तो उस टाइम हो सकता है कि इसकी ज़रूरत पड़े। बहुत सारे लोग होते हैं पीएसटी देने के बाद इसे गुम कर देते हैं या फिर कहीं भी ऐसे रख देते हैं, फेंक देते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। ये आपका प्रूफ रहता है कि फर्स्ट स्टेज आपने क्लियर किया है, तो इसे आप सुरक्षित रखिएगा। अगर आपका पीएसटी समाप्त हो जाता है तो इस एडमिट कार्ड को आपको सुरक्षित रखने हैं। तो ये कुछ इसका इंस्ट्रक्शन रहा। आप समय से पहले पहुंचिएगा। आप सभी को ऑल the best. सभी का फिजिकल क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इसमें किसी को बाहर नहीं किया जाएगा। अगर आपका चेस्ट थोड़ा सा कम है तो ही बाहर कर सकते हैं एंड हाइट, बाकी वेट में किसी को बाहर नहीं करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, बाकी आप लोगों का सेंटर कहाँ पर है, किस डेट को है, किस तारीख को है, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।